नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष और स्वागत है आप सभी का Utkarsh 24 news में। CORONA वायरस के लिए India में पहली बार किसी भी दवाई को मेडिकल अप्रूवल मिल गया है ड्रग्स कंट्रोलर अथॉरिटी द्वारा, और ये दवाई है Favipiravir. तो आज के इस video में हम बात करेंगे इस दवाई की कितनी कॉस्ट होने वाली है और ये CORONA वायरस पे कितना ज़्यादा इफेक्टिव है, और साथ में हम बात करेंगे कि ये एक इंडियन दवाई है कि नहीं, और अगर ये इंडियन दवाई नहीं है तो इसे पहली बार कहाँ बनाया गया था। साथ में हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी बात करेंगे और बहुत सारी चीज़ है इस video में, तो video को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपसे कोई इन्फॉर्मेशन छूट ना जाए। दोस्तों, सबसे पहले ये बहुत बड़ा सवाल उठ रहा था कि CORONA वायरस की जब दवाई बनेगी तो काफ़ी महंगी बनाई जाएगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जा सके और अपने economy को हर कंट्री बढ़ाना चाहेगी। लेकिन इस Favipiravir दवाई का एक बहुत ही खास बात है कि ये काफ़ी सस्ती दवाई है और इसका एक टैबलेट 103 रुपये का आता है। जी हाँ दोस्तों, 103 रुपये की इसकी एक टैबलेट आती है और इसके एक पैकेट में 34 टैबलेट रहती है और उस पूरे एक पैकेट का दाम आपको पड़ेगा 3500। अब दोस्तों बात करते हैं कि क्या ये एक इंडियन medicine है कि नहीं। तो आपको पहले ही बता दें कि ये इसे India में ग्लेनमार्क कंपनी बना रही है। आप जब ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का नाम सुनेंगे तो आपको यही लगेगा कि ये एक इंडियन medicine है, क्योंकि ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल एक इंडियन कंपनी है। लेकिन सच्चाई दोस्तों ये नहीं है, सच्चाई कुछ और है। इसे पहली बार 2014 में जापान में बनाया गया था और इसे बनाया है टोयामा केमिकल्स ने। इस दवाई को जापान में अलग नाम से यूज़ किया जाता है और आपको वही नाम कमेंट में लिखना है। दोस्तों सबसे बड़ा सवाल इस समय ये है कि ये क्या ये दवाई ज़्यादा इफेक्टिव है CORONA वायरस को लेके। तो आपको बता दें, अगर कोई पेशेंट माइल्ड और मीडियम CORONA वायरस केस से गुजर रहा होगा, मतलब वो सीवियर कंडीशन में नहीं होगा, यानी उसे वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो उसे इस दवाई से बचाया जा सकता है। मतलब ये दवाई माइल्ड और मीडियम कंडीशन के लिए काफ़ी अच्छी है, इसीलिए ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटी ने इसे अप्रूवल दे दिया है, क्योंकि ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटी का कहना है कि India में अभी तक CORONA वायरस की कोई भी vaccine नहीं है। भले ये माइल्ड और मीडियम केस में ही कारगर हो, ना से अच्छा यही है कि हम इसी को अप्रूवल दे दें और इसी की मैन्युफैक्चरिंग बढ़ा दें। बाद में अगर ये सीवियर केस में भी अच्छा होगा तो India को इससे फ़ायदा ही होगा। इसीलिए इसे ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटी ने अप्रूवल दे दिया कि आप हमारे देश में बनाइए और इसे कमर्शियल यूज़ भी करने को कहा है, मतलब दुकानों में भी ये दवाई बेची जाएंगी। तो आपको बता दें, दुकान में एक हफ्ते के बीच में ये दवाई आ जाएगी। अब दोस्तों ये सवाल उठता है कि कैसे हम ये दवाई को ले सकते हैं। क्या हम अगर CORONA वायरस है तो हम क्या जाके दवाई से ले लेते हैं, जैसे हम कॉम्बीफ्लॉम और कैलपोल को लेते हैं। इसे अगर डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेगा तभी आपको दिया जाएगा। आप अगर जाके ये दवाई को मांगते हैं तो आपको नहीं मिलेगा।
मतलब ये दवाई सेल्फ प्रिस्क्राइब नहीं है, इसे डॉक्टर ही प्रिस्क्राइब कर सकते हैं आपको, उसके बाद ही आपको ये दवाई मिलेगा। दोस्तों डॉक्टर आपको ऐसे ही दवाई नहीं दे सकते, उन्हें भी आपको ये पूछना पड़ेगा कि are you okay with favipiravir. अगर आप कहते हैं हाँ मुझे ये दवाई चाहिए, तभी आपको ये दवाई मिलेगी, अन्यथा डॉक्टर भी आपको ये दवाई नहीं दे सकते। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि ये दवाई कैसे CORONA वायरस यानी सार्स वायरस को ख़त्म कर देता है। सबसे पहले अगर आप जानना चाहते हैं कि ये दवाई कैसे इफेक्टिव होगी तो उससे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि CORONA वायरस कैसे फैलता है। एक बार अगर CORONA वायरस आपके शरीर में आ जाता है तो उसके बाद वो बहुत ज़्यादा रिप्रोडक्शन करता है और उसके बाद धीरे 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 CORONA वायरस आपके पूरे शरीर में फैल जाता है। तो ये दवाई CORONA वायरस के रिप्रोडक्शन को ही रोकता है। जो आरएनए पॉलीमरेज चाहिए रहता है CORONA वायरस को रिप्रोडक्ट करने के लिए, वो ये दवाई बंद कर देता है, उस आरएनए पॉलीमरेज को रोक देता है, स्टॉप कर देता है, ताकि वो CORONA वायरस रिप्रोडक्ट ना कर पाए। अगर CORONA वायरस रिप्रोडक्ट नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है कि वो शरीर में ही CORONA वायरस खत्म हो जाएगा और ये दवाई ऐसे ही काम करता है। इसीलिए ये माइल्ड और मीडियम सिचुएशन में काफ़ी अच्छी दवाई है। India की ड्रग्स कंट्रोलर अथॉरिटी ने इस दवाई को अप्रूवल दिया है, लेकिन साथ में आपको अब हम ये बताते हैं कि और कौन-कौन सी कंट्री ने इस दवाई को अप्रूवल दे दिया है। आपको बता दें, इटली, चाइना, बांग्लादेश, जापान और यूएई, ये पांच देशों ने CORONA वायरस ट्रीटमेंट के लिए इस दवाई को अप्रूवल दे दी है। दोस्तों अंत में आइए बात करते हैं कि इस दवाई के साइड इफेक्ट क्या है। अभी हमने आपको बताया कि CORONA वायरस को ये दवाई कैसे ख़त्म करती है। ये दवाई CORONA वायरस के रिप्रोडक्शन को रोकती है। दोस्तों इस दवाई का साइड इफेक्ट टेराटोजेनेटिक है। टेराटोजेनेटिक क्या होता है? जब एक प्रेग्नेंट वुमेन होती है तो उसके कोख में जो बच्चा होता है वो फोइटस कहलाता है। उस फोइटस में एक खासियत होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी डेवलप करता है, उसके अंदर सेल डिवीज़न बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से होता है, तभी तो वो बच्चा बाद में जाके बनता है, तो बहुत तेज़ी से सेल डिवीज़न होता है। ऐसे में अगर किसी प्रेग्नेंट वुमेन को ये दवाई दिया जाता है तो ये दवाई जाके सेल डिवीज़न को रोक देता है। ऐसे में फोइटस डेवलप नहीं हो पाता और उसकी डेथ हो जाती है। इसीलिए ये दवाई को प्रेग्नेंट वुमेन के लिए अप्रूवल नहीं मिला है और ये प्रेग्नेंट वुमेन के लिए काफ़ी डेंजरस दवाई है। इसलिए जापान में भी इस दवाई की रोक लगाई गई थी, लेकिन CORONA वायरस से बचने के लिए इस दवाई को अप्रूवल दिया गया है। लेकिन प्रेग्नेंट वुमेन के अलावा और किसी एज ग्रुप को इस दवाई से प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, बल्कि ये दवाई डायबिटीज़ और हार्ट डिजीज़ के पेशेंट को भी फ़ायदेमंद है CORONA वायरस के साथ। दोस्तों कई लोग इसे गेम चेंजर बता रहे हैं, आप क्या इसे गेम चेंजर की उपाधि देंगे? आप कमेंट में ज़रूर लिखें। दोस्तों video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हम आपके लिए ऐसे जब video बनाएंगे तो आपको इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपके सब्सक्राइब करने से हमें बहुत मोटिवेशन फील होता है, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। Jai hind, Jai bharat.